Hello guys, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? मैं Aryan Keshri आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद जो घंटा आएगा उस घंटे को भी दबा दें ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले। तो बिना टाइम बर्बाद किए हुए अपनी वीडियो को आज शुरू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है क्लास एट का एनसीईआरटी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है साइंस का, chapter number two microorganism friends and foe. यानी कि इस चैप्टर में हम लोग microorganisms के बारे में पढ़ेंगे और ये भी पढ़ेंगे कि आखिर वो हमारे दोस्त किस तरह से हैं और दुश्मन किस तरह से हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते क्या हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म है, यानी वो जीव हैं जो बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं और इतने छोटे हैं कि उन लोगों को हम लोग अपनी नंगी आंखों से देख तक नहीं सकते। नंगी आंखों का कहने का मतलब बिना कुछ लगाए, बिना माइक्रोस्कोप, बिना ग्लास या फिर बिना किसी चीज़ को लगाए हुए हम उन लोग को नहीं देख सकते हैं। यानी एक नॉर्मल इंसान के आई से हम लोग नहीं देख सकते हैं। तो यही था microorganisms का डिफिनेशन। और microorganisms को हम लोग microbes भी शॉर्ट में बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप किसी भी चीज़ को कंसाइडर आप नहीं कर सकते हैं microorganism, बस उसी को कर सकते हैं जो बहुत ज़्यादा छोटा हो और माइक्रोस्कोपिक हो। माइक्रोस्कोपिक कहने का मतलब जो सिर्फ माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा जा सके। अब आगे बात करते हैं तो जब साइंटिस्ट लोग जब माइक्रो मतलब कि microbes के बारे में जब यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में जब स्टडी करना चालू किए तो वो लोग पाए कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वो लगभग चार तरह के ग्रुप में बांटा जा सकता है उन लोगों को। जिसमें पहला ग्रुप था बैक्टीरिया, दूसरा ग्रुप है फंजाई, तीसरा ग्रुप है प्रोटोजोआ और चौथा ग्रुप है एल्गाई। तब इसमें आप लोग को दिमाग में कंफ्यूजन आ रहा होगा कि भैया virus का चीज़ है, आजकल virus के कारण सब लॉकडाउन में घर में ठुसा के बैठा हुआ है। तो उसको जानने से पहले एक और चीज़ सुन लीजिए कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वो दो तरह का होता है। ठीक है, कुछ सिंगल सेल होता है जिसमें मात्र सिंगल सेल होता है। ठीक है, यानी उसमें मात्र एक, एक सेल वॉल होगा, एक न्यूक्लियस होगा और साइटोप्लाज्म होगा और कुछ सेल ऑर्गेनेल्स होगा जो आप बचपन में पढ़ चुके हैं। ठीक है, और कुछ जो होता है मल्टी सेलुलर होता है, यानी उसमें बहुत सारा सेल होता है, सेल का ग्रुप होता है, जिसमें यूनिसेलुलर में जनरली बैक्टीरिया कुछ अलगाए आते हैं और मल्टी सेलुलर में फंजाई और फिर बहुत तरह का जो ऑर्गेनिज्म होता है ऑर्गेनिज्म आता है। तो जैसा कि मैंने आप लोग को एक कॉन्ट्राडिक्शन के बारे में बताया था वायरसेस के बारे में, तो virus के बारे में बहुत सारा कॉन्ट्राडिक्शन है, साइंटिस्ट लोग में बहुत ज़्यादा लड़ाई चल रहा है। लड़ाई किस लिए चल रहा है?
तो virus में कन्फ्यूज़न ये है कि जो virus होता है वो virus किसी भी लिविंग बॉडी के बाहर रहता है तो नॉन लिविंग के जैसा एक्ट करता है, कोई जान प्राण कुछ नहीं रहता, कोई रिप्रोडक्शन नहीं होता है। लेकिन जैसे ही वो लिविंग बॉडी के अंदर आता है तो लिविंग के तरह काम करता है। तो इसमें बात यह है कि virus को जिंदा रहने के लिए किसी का जीवन चाहिए, इसलिए वो जिंदा है कि मुर्दा साला ये भी नहीं पता अभी, इसीलिए उसको हम लोग अलग रखे हैं, छक्का अलग रखे हैं थोड़ा सा। और virus जो होता है, virus का बहुत सारा बीमारी भी होता है, ठीक है, जिसमें कि आपका यहाँ पर कॉमन कोल्ड हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, या फिर बाकी कफ होता है, ये सब चीज़ जो होता है, पोलियो, चिकन पॉक्स, सारा virus के कारण होता है। लेकिन फिर भी आज तक ये microorganisms का कैटेगरी में नहीं आ पाया, बहुत ही दुख का बात है। और एक और जानकारी के लिए आपको बात बता दें कि जो covid19, जो corona virus जो हम लोग घर में ठुसा के रखा हुआ है, वो भी एक virus है। अब आगे बढ़ते हैं, तो आगे अब हम लोग बात करेंगे कि आखिर ये virus सब रहता है तो रहता है कहाँ, वेयर do micro organism live, यानी जो भी microorganisms है वो रहता कहाँ है। तो आपको इसका जवाब ये मिलेगा कि भैया इन लोग हर जगह रहता है, कोई जगह को इन लोग नहीं छोड़ा, चाहे वो ठंडा क्लाइमेट हो, गर्म हो, डेजर्ट हो, मार्सी लैंड हो, समुंदर में हो, आसमान में हो, फिर आदमी का शरीर के अंदर हो, बाहर हो, कहीं पर भी हो, इन लोग हर जगह रह जाता है। बहुत बड़ा थेथर है, थेथर से बड़ा थेथर है इन लोग। थेथर को चेंज करके हम microbe रख देना चाहिए था भाई, ठीक है। तो यहाँ पर जो होता है हर एक जगह होता है microorganisms, हर एक जगह पाया जाता है, चाहे वो गर्म जगह हो, ठंडा, कहीं पर भी पाया जा सकता है microorganisms, ठीक है। आप यहाँ कुछ फोटोग्राफ्स देख पा रहे होंगे जिनसे देख के साफ है कि मिट्टी में भी होता है और बड़े बड़े इंडस्ट्रीज में भी होता है, चाहे आप जो कर लीजिए, इन लोगों रहेगा ही रहेगा। अब अगला टॉपिक पे बात करते हैं कि आगे है क्या। तो आगे हम लोग को बात करना है कि भैया इससे हम लोग को दोस्ती और दुश्मनी का चाहिए, होता है तो होता है, हमको इससे का मतलब है, मतलब है, और इसी मतलब को अब हम लोगों को जानना है। तो microorganisms जो होता है वो हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, जिसमें कुछ कुछ हम लोग के लिए बेनिफिशियल है और कुछ कुछ हम लोग का दुश्मन भी है। जैसे कि हर एक सिक्का का दो पहलू होता है, एक अच्छा, एक हेड, एक टेल। हेड का मतलब अच्छा, टेल का मतलब खराब। वैसे टॉस में जो जीता वो अच्छा, जो खराब, ठीक है, ठीक है। आगे की microorganisms जो होता है वो हमारे आसपास में हो रहे बहुत सारे चेंजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कोई भी चेंज अगर हमारे आसपास में हो रहा है तो उसके लिए microorganisms रिस्पॉन्सिबल होता है इन मेनी केसेस। अब आगे बात करते हैं, क्या चीज़ के बारे में बात करते हैं भैया, तो जितना भी उन लोगों का हार्मफुल इफेक्ट या फिर जो बोल सकते हैं जो फ्रेंडली बिहेवियर, जो बेनिफिट्स है उन लोग का, सबके बारे में हम लोग बात करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फ्रेंडली microorganisms के बारे में। क्या कि दोस्त के बारे में पहले बात करते हैं, दुश्मन के बारे में बाद में बात करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंडली microorganism में सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि microorganism का आजकल यूज बहुत सारे पर्पसेस में किया जाता है। जैसे कि अपने घर में अगर आप देखिएगा तो कर्ड बनाने के लिए, कर्ड मतलब दही बनाने के लिए, चाहे ब्रेड बनाने के लिए, या फिर केक बनाने के लिए। केक तो भैया सब बर्थडे में काटता है, बाकी आगे पता चल जाएगा क्यों यूज किया जाता है microorganisms का, धैर्य बना के रखिए। तो जो microorganism होता है उन लोगों का दूसरा फ़ायदा ये है, दूसरा फ्रेंडली नेचर ये है कि वो हम लोगों का जो गंदगी हम लोग फैलाते हैं उसको साफ करता है, ठीक है। गंदगी में प्लास्टिक और अच्छी शीशा नहीं, गंदगी में वेजिटेबल पील्स, फिर आपका जानवर का वेस्ट, फीसिस का मतलब तो भैया जो पीछे से निकलता है वही है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें जो होते हैं उनको क्या करता है, उनको तोड़ देता है, तोड़ के हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन कर देता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कोई चीज़ बाहर छोड़ देते हैं खत्म हो जाता है। उसके बाद फिर बहुत सारे बैक्टीरिया का यूज करते हैं हम लोग मेडिसिन्स बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद फिर बहुत सारे जो बैक्टीरियाज मतलब बहुत सारे जो माइक्रोब्स होते हैं वो सॉइल फर्टिलिटी को भी बढ़ाने का काम करते हैं। कैसे? नाइट्रोजन फिक्स करके। जैसा कि आप लोग जब चैप्टर वन पढ़ रहे होंगे, जैसा कि मैंने पढ़ाया है तो उसमें बताए हैं हम कि उसमें बहुत सारे गुड माइक्रोब्स होता है जो सॉइल में नाइट्रोजन को फिक्स करता है। नाइट्रोजन और जो नाइट्रोजन होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसके लिए? क्रॉप को बढ़ने के लिए, ठीक है। अब आगे का बात करते हैं कि microorganism जो होते हैं वो अल्कोहल के प्रोडक्शन के लिए भी यूज किए जाते हैं। यानी जो अल्कोहल जो बनता है उसमें भी microorganism का बड़ा हाथ है। और पियक्कड़ लोग क्या बोलने वाला था, कुछ नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं, छोड़ो वो सब, क्या पढ़ोगे उसे। तो अब यहाँ बात करते हैं कि आखिर भैया दूध दही में कैसे बदल जाता है और ब्रेड कैसे बन जाता है microorganism से। तो सबसे पहला पॉइंट है कि कर्ड में यानी दही में बहुत तरह का microorganism ठूसा ठूसा हुआ होता है, जिसको हम लोग चाव से खाने के बाद भी अपने आप को वेजिटेरियन बोलते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट याद करने लायक है कि जो कर्ड में जो बैक्टीरियम मतलब जो माइक्रोब्स जो होता है, ठीक है, वो जनरली जो सबसे जो मेन जो बैक्टीरियम है, जो मेन जो microbe है वो है लैक्टोबैसिलस। और यही लैक्टोबैसिलस जब अपना रिप्रोडक्शन करके पैदावार मतलब अपने आप को बढ़ा के या रिप्रोड्यूस करके जब बहुत सारा जब हो जाता है तो यही जो होता है वो कर्ड बनाने का फॉर्मेशन चालू करता है, ठीक है। अब अगला पॉइंट देखते हैं। तो बैक्टीरिया जो होता है, आप लोग पनीर खाएंगे तो बहुत बहादुर है, पनीर बनाने में हेल्प करता है, अचार बनाने में हेल्प करता है, और सूजी मतलब कि सूजी का इडली बनता है या फिर दही बनता है, भटूरा बनता है, ये सब सब चीज़ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है बैक्टीरिया, जिसमें कि हम लोग मतलब जनरल लैंग्वेज में बहुत कोई बोलती है, मम्मी लोग बोलती है कि फनकाने के लिए छोड़ें। फनकाने का मतलब क्या कि उसमें बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन या बैक्टीरिया का अमाउंट को बढ़ने का जो प्रमोशन के लिए छोड़ें, ठीक है। अब बैक्टीरिया एंड ईस्ट जो होता है वो फर्मेंटेशन, जैसे कि बोले फर्मेंटेशन, तो फर्मेंटेशन को हिंदी में बोलते हैं फनकाना, जो कि लेडीज़ लोग जनरल घर में यूज करती है। जैसा कि ऊपर में पढ़ें तो उस तरह से बैक्टीरिया जो होता है उसका इडली बनाने के लिए और डोसा बनाने के लिए भी यूज होता है, बस यहाँ यही बताया गया है, ठीक है। ईस्ट जो होता है तो बहुत ज़्यादा मतलब कि आप देखिए, अब यहाँ पर रीजन बता रहा है कि आखिर क्यों कर्ड फॉर्मेशन, तब भटूरा बनाने, तब डोसा बनाने, तब केक बनाने, तब टेप बनाने, तब जो मनसो बनाने में आखिर कैसे आखिर इसका यूज होता है, क्या ये करता है। तो भैया ईस्ट या फिर जो भी बैक्टीरिया में या फिर जो भी उसमें होता है वो वहाँ पर जाकर रिप्रोड्यूस करता है। अगर रिप्रोड्यूस करेगा तो कुछ तो वहाँ पर होगा ना, तो उन लोग करता है रिप्रोड्यूस का प्रोसेस में अपने लोग कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है, और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है बबल बनता है। एज एन एग्जाम्पल पानी के अंदर तुम कुछ पाइप डाल दो, नीचे से गैस छोड़ो, क्या होगा, बबल्स पानी में बनेगा ना। उस तरह से यहाँ पर भी बबल्स बनता है, लेकिन यहाँ पर इसका डेंसिटी बहुत ज़्यादा होने के कारण जो बबल्स होता है वह फंस जाता है, निकल नहीं पाता है, और इसी कारण जो भी डो होता है वो स्पंजी बन जाता है। तुमको थोड़ा और जानकारी चाहिए तो एनसीईआरटी में एक एक्टिविटी दिया हुआ है जो यहाँ पर राइट साइड में मैंने लिख भी रखा है। तो एक्टिविटी क्या है भैया कि आधा किलो मैदा या फिर आटा जो मन सो ले लो, उसमें कुछ तुम चीनी मिला दो और गर्म पानी मिला करके उसमें बहुत कम मात्रा में ईस्ट का पाउडर डाल दो, ठीक है। उसको थोड़ा सा फिर आटा गूँथ लो, गूँथने के बाद छोड़ दो, तो तुम आधे घंटा बाद देखेगा कि जो आटा है आटा पूरा फूल गया। क्यों फूला भैया? तो फूलने के कारण उसका यही था कि उसका माइक्रोब्स जो था, microorganisms जो था, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस किया और उसका बीच में बबल्स बन गया, यानी उसका डेंसिटी घट गया। तो आगे बढ़ते हैं, तो आगे क्या है भैया दिखा दे। आगे आता है commercial use of micro organism, यानी microorganisms को हम लोग कमर्शियली किस तरीके से यूज करते हैं। कमर्शियली इन सेंस कि हम लोग उससे प्रॉफिट आके किस तरह से कमाते हैं। तो भैया हम लोग पहले ही पढ़ लिए कि ब्रेड बनाने के लिए यूज होता है, अल्कोहल बनाने के लिए यूज होता है, यही सब। तो यही सब चार पांच चीज़ इसमें है कि आखिर इसमें क्या क्या बनाने के लिए यूज होता है। तो पहला चीज़ पियक्कड़ लोग के लिए दारू बनाने में यूज होता है, अल्कोहल बनाने में यूज होता है, वाइन बनाने में यूज होता है, और घर में यूज होने वाला जो एसिटिक एसिड जिसको हम लोग जनरल में, जनरल नेम में विनेगर बोलते हैं, उसको बनाने के लिए यूज होता है, ठीक है। बाकी ईस्ट का क्या यूज है, तो ईस्ट का सबसे बेसिक यूज जो है, मतलब सबसे बेसिक कमर्शियल यूज जिस ऑर्गेनिज्म का है वो ईस्ट का है। क्योंकि भैया ईस्ट का यूज हम लोग बार्ले, वीट या फिर ये सब का जो क्रश्ड फ्रूट, ये सबसे जो चीनी निकलता है उस चीनी को अल्कोहल और वाइन बनाने में हम लोग यूज करते हैं। चीनी का मतलब वो जो लिक्विड निकलता है, मीठा मीठा लिक्विड, उसी को हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक नोटिसेबल बात है कि ईस्ट जो है शुगर को कन्वर्ट कर देता है अल्कोहल में। जो प्रोसेस होता है इस प्रोसेस को बोलते हैं क्या, फर्मेंटेशन बोलते हैं, ठीक है। यानी the process of conversion of sugar into alcohol is known as fermentation, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़ है जो एग्जाम में हर बार कुत्ता लोग पूछ देता है, वो क्या है, लुइस पाश्चर जो था वो फर्मेंटेशन को डिस्कवर किया था। कब किया था? 1857 में। इस बात को रट लो, हो सकता है एग्जाम में एक नंबर में आ जाए। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग को क्या पढ़ना है, तो आगे हम लोग को पढ़ना है medicinal use of microorganism, यानी कि भैया इतना दवाई दारू जो आदमी ठूसता है कोई चीज़ में ठीक होने के लिए, उसमें क्या की यूज है microorganisms का। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट हम लोग ये देखते हैं कि जब भी तुम डॉक्टर पास जाते होगे कि भैया हम बीमार पड़ चुके हैं, हमारा ठीक कर, तब उन लोग तुम लोग को बहुत सारा एंटीबायोटिक टैबलेट दे देता होगा, कोई कोई कैप्सूल दे देता होगा और कोई कोई कुत्ता लोग इंजेक्शन मार देता होगा, ठीक है। इसमें एक आध दो बार तुम लोग नाम पेनिसिलिन टेनिसिलिन सुनबे किया होगा, ठीक है। उस तरह के इंजेक्शन मारते हैं, सब क्या होता है, इसमें एंटीबायोटिक्स होता है। एंटीबायोटिक्स बनता कहाँ से होता है, microbes microorganisms के द्वारा बनता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक और डिफिनेशन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिफिनेशन, और डिफिनेशन है क्या, तो है यहाँ पर definition, the medicines which kill or stop the growth of disease causing microorganism are called antibiotics. मतलब कि ऐसा दवा है जो किसी भी microorganisms, मतलब कि आपका कोई बॉडी में कोई microorganisms अगर पनप रहा है और आपको अच्छा खासा बीमार किए हुए है जैसे corona virus, तो उसको ठीक करने के लिए जो हम दवाई देते हैं जो कि corona virus यानी आपके बॉडी में जो भी virus बैक्टीरिया जो भी microbes होगा उसको मार दे, तो उसको एंटीबॉडीज बोलते, मतलब एंटीबायोटिक्स बोलते हैं। अभी एंटीबॉडीज भी आएगा, सॉरी ये हो गया। अब एंटीबॉडीज के बारे में बाद में बात करते हैं, पहले हम लोग बात कर लेते हैं कुछ कॉमनली नोन एंटीबायोटिक्स के बारे में। तो यहाँ पे दो या फिर तीन है, याद कर लो, एग्जाम्पल देने में काम आएगा, नहीं तो नहीं भी याद करोगे तो चल जाएगा। क्या है, स्ट्रिप्टोमाइसिन, टेट्रासिलिन और इरिथ्रोमाइसिन, ठीक है। जो भी है दवाई दुकान में जाओगे मांगोगे मिल जाएगा सब, याद कर लो अभी। उसको क्या चाहिए, उसको है कि एंटीबायोटिक्स जो होता है उसको बहुत ही सारा लाइव स्टॉक यानी कि जो हम लोग जानवर उनके घर में जो पशु को पालते हैं तो उसे चारा के साथ मिला दिया जाता है। काहे मिला जाता है, ताकि उन लोग को बीमारी ना हो, ठीक है। तो ये अब कैसे मिला जाता है और ये कैसे काम करता है अब उसके बारे में जानते हैं।
ठीक है, तो सबसे पहले जान लो भैया कि वैक्सीन आखिर होता क्या है। ठीक है, तो जब कोई भी डिजीज कॉजिंग microbe यानी कोई भी microbe जो होता है जब तुम्हारे शरीर के अंदर घुस जाता है तो जो तुम्हारा बॉडी होता है वो कुछ एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करता है। क्यों प्रोड्यूस करता है? ताकि जो तुम्हारा microorganism जो घुसा है उसको मारने के लिए प्रोड्यूस करता है। ठीक है, और उसको मारने के बाद फिर वो याद कर लेता है कि आखिर किस तरह से उसको हम मारे थे और क्या चीज़ किए थे कि वो जल्दी मर गया था। मान के चलो तुमको दो आदमी से लड़ा दें तो तुमको हर एक आदमी कमजोरी याद हो जाएगा ना कि भैया उसको अगर वो पोजीशन में मारता तो बड़ी कस के अथी होता है, ओकर यहाँ पर मार देंगे तो फट जाएगा, अंडा फट जाएगा, तब उसको बहुत दर्द होगा, वो हार जाएगा। ये सब जो होता है ना, ये सब उसको पता चल जाता है। ठीक है, तो उसी के कारण यहाँ पर वो जो होता है मेमोरी याद हो जाता है। तो हमको मेमोरी हम लोग बनाते हैं, आर्टिफिशियली मेमोरी हम लोग बनाते हैं ताकि बाद में अगर वो virus उसको लग जाए तो बच जाए। अभी corona virus के टाइम में तुमने सबको सुन रहा होगा वैक्सीन के बारे में, ये corona virus का वैक्सीन नहीं बन पाया अभी तक। तो भैया जान लो वैक्सीन क्या होता है ताकि अच्छे से समझ पाओ। ठीक है, तो वैक्सीन मरा हुआ या फिर कमज़ोर माइक्रोब्स होता है जो हमारे बॉडी में डाला जाता है ताकि हमारा जो बॉडी होता है उसके खिलाफ एंटीबॉडी बना लिया। एंटीबॉडी का मतलब उसके खिलाफ उसको किस तरह से मारना है उसका सारा डेटा सेव कर ले। ठीक है, ताकि बाद में अगर उसी के जैसा virus अगर फिर कभी घुसे, ठीक है, ये तो कमज़ोर डाले तो इसके बारे में हमको जान गया कैसे मारना वो समझ गया। अब अगर मजबूत वाला भी घुसेगा ना तो कूट के मारेगा। बचपन में सबको पड़ा होगा पोलियो, आलतू फालतू एक आध दो वैक्सीन पढ़ भी किया होगा, नहीं तो अपना बायां हाथ में थोड़ा ऊपर साइड में देख लो, दिख जाएगा तुम लोगों को। ठीक है, अब उसके बाद फिर अब ये जो ऊपर तुम लोगों ने देखा थोड़ा एक बार पढ़ भी लो, ठीक है, तुमको समझ में आ जाएगा आखिर वैक्सीन काम किस तरह से करता है। ठीक है, अब यहाँ पर वैक्सीन का डिफिनेशन भी दिया हुआ है। Actually vaccine are dead और weakened disease causing microbes which are given to us for developing antibody against them. समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो अब भैया आखिर वैक्सीन जान गए क्या होता है। अब क्या चीज़ क्या चीज़ के लिए आज तक वैक्सीन हम लोग को मिला है। तो तुम लोग को वैक्सीन आज तक कम से कम तुम लोग को स्मॉल पॉक्स, कोलेरा, इस सब के लिए तुमको वैक्सीन तो आज से ज़रूर मिला ही होगा, नहीं तो मम्मी से पूछ लेना पता चल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक बात और यहाँ पर है जो तुम लोग को याद करना पड़ेगा ताकि एग्जाम में लिख सको। ये है कि एडवर्ड जेनर नाम का एक साइंटिस्ट जो है स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन बनाया था। कब बनाया था? 1798 में बनाया था। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग को पढ़ना है इंक्रीजिंग सॉइल फर्टिलिटी, जिसके बारे में हम लोग पहले ही पढ़े थे, मतलब पहले ही उसके बारे में मैंने बताया था। तो इंक्रीजिंग सॉइल फर्टिलिटी, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि प्लांट्स को प्रॉपरली ग्रो करने के लिए बहुत ही सारा न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है नाइट्रोजन। तो बहुत ही सारा जो microorganism होता है वो रहता है, कहाँ रहता है? तो लिग्नस प्लांट जिसका तुम फोटो देख पा रहे होगे, इसका रूट्स में गौर से देखो, तुमको कुछ अलग अलग टाइप का तुमको कुछ गोल गोल बना हुआ दिखेगा, तो इसको नोड्यूल्स बोलते हैं। तो ये नोड्यूल्स में लोग microorganism रहता है। और यहाँ पर जो नाइट्रोजन जो होता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो होता है, जो प्लांट लेता है एटमॉस्फेयर से एयर के साथ, मतलब प्लांट लेता है जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है उसको नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स में कन्वर्ट कर देता है, सॉइल के साथ मिक्स कर देता है। बाद में ये पौधा उसको लेकर के मजा मारता है और अच्छे से बढ़ता है। ठीक है, यहाँ पर एक और डिफिनेशन है कि इस तरह का जो भी microorganisms होता है, जो भी बैक्टीरिया होता है, उसको बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेसर्स या फिर फिक्सर्स बोलते हैं हम लोग। अब ये स्लाइड हो गया खत्म, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे भैया microorganisms का क्या फ़ायदा है, तो एक और पॉइंट था ऊपर में, क्लीनिंग दी इन्वायरमेंट, यानी हमारे वातावरण को साफ रखना। ठीक है, तो भैया microorganisms वातावरण को साफ कैसे करता है? ठीक है, तो आखिर साफ ही इस तरह से करता है कि मान के चलो तुम कुछ चीज़ बाहर अगर छोड़ दिए हो, कोई भी चीज़, मतलब कोई आदमी मर गया है, चाहे कुछ भी होता है तुम देखता है, चाहे मान लो पक्षी मर गया है उसको कहीं फेंक दिया जाता है, उसका कुछ दिन बाद तुम देखोगे महीना दो महीना के बाद वो अपने आप खत्म हो जाता है, गायब हो जाता है। ठीक है, या फिर जंगल में कोई चीज़ मरता है तो वो कुछ समय बाद गायब हो जाता है। क्यों गायब होता है? क्योंकि जैसे ही उसको मरने के बाद उसे माइक्रोब्स लग जाता है, माइक्रोब्स उसको खाता है, जो कीड़ा मकोड़ा जनरली फंजाई और बैक्टीरिया जो होता है उसको खाता है, और खाने के बाद फिर उसको मट्टी, मतलब जो पंच तत्व जो हम लोग बोलते हैं उसमें बांट देता है, वैसे समझो न्यूट्रिएंट्स में तोड़ देता है, एंड जनरल तुम समझ सकता है पंच तत्व में उसको बांट देता है। ठीक है, और इस तरह का जो माइक्रोब्स होता है उसको हम लोग डिकम्पोजर्स बोलते हैं। यहाँ पर ये भी एक डिफिनेशन है, याद कर लेना। अब डिकम्पोजर्स कौन कौन से माइक्रोब्स को डिकम्पोजर्स बोलते हैं? जनरली भैया बैक्टीरिया फंजाई सब काम करता है, इसलिए बैक्टीरिया फंजाई को डिकम्पोजर्स बोलते हैं। अब आते हैं अगला स्लाइड में। तो अगला स्लाइड क्या चाहिए? तो अगला स्लाइड में हमको जानना है हार्मफुल microorganisms के बारे में, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो गया, आई थिंक अप्रॉक्स ट्वेंटी मिनट्स के लमसम में हो गया है, इसलिए अब पार्ट टू में इसको डिस्कस करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला जाएगा। और उससे पहले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।